नमस्कार मित्रों, आप सभी का Crack Exam Online में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम राजस्थान के प्रमुख या महत्वपूर्ण युद्ध को डिस्कस करने वाले हैं। जितने भी राजस्थान के प्रमुख युद्ध राजस्थान के अंदर हुए हैं सभी को एक वीडियो में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। अगर आप राजस्थान में पीटीई की तैयारी कर रहे हो जरूर देखें, एक नंबर आप मान के चलें कि आपका कन्फर्म से हो जाएगा, एक नंबर आप यहाँ पर मान कर चलें। प्रथम युद्ध मित्रों तराइन का युद्ध। तराइन का युद्ध दो बार, दो डेट ध्यान रखनी है तराइन के युद्ध में। प्रथम बार होता है ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में और दोबारा होता है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। जो प्रथम बार होता है ना ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, उसमें पृथ्वीराज चौहान तृतीय जीत जाता है। लेकिन जो द्वितीय युद्ध होता है उसके अंदर पृथ्वीराज चौहान युद्ध को हार जाता है और ये युद्ध किसके साथ होता है तो मोहम्मद गोरी के साथ ये युद्ध होता है मित्रों। इसके बाद में ध्यान रखने वाला है भूताला का युद्ध। भूताला का युद्ध मित्रों बारह सौ सत्ताईस ईस्वी के अंदर होता है। किन किन के मध्य होता है? मेवाड़ के तो जैत्र सिंह होते हैं और इधर इल्तुतमिश के मध्य होता है। इस युद्ध में जैत्र सिंह विजय हो जाते हैं, इस युद्ध में जैत्र सिंह की विजय हो जाती है। और इल्तुतमिश हारने के बाद इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की सेना क्या करती है कि नागदा को लूट लेती है, नागदा को लूट लेती है मित्रों। इसमें नागदा क्या थी? राजधानी थी, और अल्लट बने तब आहड़ राजधानी होगी। तो अब जैत्र सिंह क्या राजधानी को हस्तांतरित करेगा, यानी कि ट्रांसफर करेगा कहां पर? चित्तौड़ में। इन्हीं के बाद में राजधानी चित्तौड़ बनती है। इल्तुतमिश की भागती सेना नागदा को लूट लेती है, इस कारण से जैत्र सिंह राजधानी को चित्तौड़ बना लेते हैं मित्रों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, रणथंभौर का युद्ध मित्रों। रणथंभौर का युद्ध तेरह सौ एक ईस्वी में होता है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर ध्यान रखेंगे। तेरह सौ एक ईस्वी में होता है, हमीरदेव चौहान और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य। तो खिलजी इसमें दुर्ग पर अधिकार कर लेता है मित्रों। अब आप दो चीज़ ध्यान रखोगे, रणथंभौर दुर्ग में है ना, तो इसको जाहिन दुर्ग है, तो जाहिन दुर्ग को रणथंभौर की चाबी कहा जाता है। कौन से को? जाहिन दुर्ग को। एक पॉइंट ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर केसरिया तो हमीरदेव चौहान ने किया, यहाँ पे साका होता है मित्रों। राजस्थान का प्रथम साका पूछे तो यही आएगा, और जौहर पूछा जाए तो यही आएगा, और जल जौहर पूछा जाए ना मित्रों तो भी यही आंसर आप करोगे। जल जौहर पूछा जाए तो भी यही होगा। हमीरदेव चौहान और कौन आएगा? रंगदेवी। हमीरदेव चौहान, इनके पत्नी का नाम है रंगदेवी मित्रों, रंगदेवी, इनके नेतृत्व में जौहर किया गया था। जल जौहर पूछे तो ये आएगा, प्रथम शाखा पूछे ये आएगा, राजस्थान के रिलेटेड पूछा जाए। अब आपको ध्यान आ रहा होगा कि बारह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर जैसलमेर में हुआ है। आपको ध्यान आ रहा होगा कि बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जैसलमेर में हुआ है, लेकिन मित्रों आरपीएससी ने इसी, इसी को माना है। तो अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आता है तो आप जरूर ध्यान रखेंगे, रणथंभौर को ही टिक करेंगे, रणथंभौर को ही टिक करेंगे, क्योंकि पहले उत्तर ये मान लिया गया है। इसमें मित्रों दो पॉइंट और ध्यान रखने हैं आप। इसके अंदर हारने के कारण या साका हुआ उसके कारण क्या था कि रतिपाल और रतिपाल और रणमल, इन्होंने विश्वासघात किया था मित्रों। रतिपाल और रणमल ने विश्वासघात यहाँ पर किया था। इसके बाद है तेरह सौ तीन में होता है चित्तौड़ का युद्ध। आप कैसे कह सकते हो कि चित्तौड़ का साका कह दो, युद्ध कह दो। राव रतन सिंह और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य। खिलजी यहाँ पर फिर विजय प्राप्त कर लेता है। रतन सिंह के नेतृत्व में केसरिया और इनकी पत्नी होती है पद्मिनी, इनके नेतृत्व में जौहर किया जाता है मित्रों। और अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ अपने बेटे खिजर खां को दे देता है और नाम बदलकर क्या कर देता है, खिजराबाद कर देता है। ये नाम जो है आप जरूर ध्यान रखेंगे, नाम बदलकर क्या कर देता है, खिजराबाद नाम कर देता है। अब आपको एक जो इस युद्ध की जानकारी हमें मिलती है ना, तेरह सौ तीन में चित्तौड़ आक्रमण की जानकारी, ये मिलती है खजाइन उल फुतुह से। अमीर खुसरो की पुस्तक है ना, अमीर खुसरो की पुस्तक है खुजाइन उल फुतुह, उसमें इस युद्ध की जानकारी हमें मिलती है। इसके बाद होता है सिवाना का युद्ध। सिवाना का युद्ध होता है तेरह सौ आठ ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी और सातल देव के मध्य। तो इसमें भी अलाउद्दीन खिलजी की विजय हो जाती है। ये अलाउद्दीन खिलजी के चार तो आक्रमण आप जरूर ही ध्यान रखोगे, तेरह सौ एक, तेरह सौ तीन तो तेरह सौ ग्यारह के अंदर। तो इसमें भी अलाउद्दीन खिलजी जीत जाता है और अलाउद्दीन खिलजी और सातल और सातल देव के साथ कौन होते हैं, और सातल व सोम। और मित्रों जैसे यहाँ पे विजय प्राप्त करना करता है ना, इसका नाम बदलकर खेराबाद कर देता है। यहाँ का क्या किया है, खिजराबाद किया है, सिवाना का नाम क्या कर देता है, खेराबाद। ये जरूर ध्यान रखोगे आप। यहाँ पे नाम कर देता है खेराबाद और चित्तौड़ का किया था खिजराबाद, जरूर ध्यान रखेंगे आप। इसके बाद दो इंपॉर्टेंट बातें और है। सिवाना जो का दुर्ग था ना, उसे जालोर, जालोर दुर्ग की चाबी कहा जाता है, जालोर दुर्ग की चाबी कहा जाता है। जाइन को रणथंभौर की चाबी कहा जाता है, वहीं जालोर दुर्ग की चाबी कौन सा है, सिवाना का है किला है मित्रों। नेक्स्ट युद्ध देखते हैं, जालोर का युद्ध। जालोर का युद्ध होता है तेरह सौ ग्यारह ईस्वी के अंदर। कब होता है, तेरह सौ ग्यारह ईस्वी के अंदर होता है। वही अलाउद्दीन खिलजी, कान्हड़ देव और वीरमदेव। कान्हड़ देव के साथ कौन थे, वीरमदेव, आप ध्यान रखेंगे वीरमदेव थे। इसमें खिलजी युद्ध जीत जाता है। युद्ध जीतने के बाद यहाँ का नाम क्या कर देता है, जलालाबाद कर देता है मित्रों। जलालाबाद यहाँ का नाम कर देता है, आप ये चीज ध्यान रखेंगे। और इस समय यहाँ पे जो विश्वासघात किया था ना, वो किया था बिक्का दैया ने। किसने किया, बिक्का दैया ने विश्वासघात किया मित्रों, जिसके कारण यहाँ पर जो जौहर या साका युद्ध हार गए थे, जिस कारण से युद्ध हारे थे वही यही था। इसके बाद मित्रों हम सारंगपुर के युद्ध के बारे में जानते हैं। सारंगपुर का युद्ध चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में है।
कुंभा और महमूद खिलजी फर्स्ट, महमूद खिलजी प्रथम के मध्य होता है, मालवा का महमूद खिलजी फर्स्ट के मध्य होता है। और इस युद्ध के अंदर कुंभा की विजय हो जाती है, कुंभा जीत जाते हैं। और इस सारंगपुर के युद्ध में जीतने के बाद विजय स्तंभ का निर्माण करवाते हैं। क्या करवाते हैं? विजय स्तंभ का निर्माण करवाते हैं मित्रों। इसके बाद खातौली का युद्ध होता है 1517 ईस्वी में। बाड़ी, बाड़ी कहाँ पर पड़ता है? धौलपुर के अंदर है, 1518 में होता है। राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य होता है। तो इन युद्ध में राणा सांगा जीत जाते हैं, इन युद्ध में राणा सांगा जीत जाते हैं मित्रों। चलते हैं नेक्स्ट, बयाना का युद्ध। इससे पहले मैं आपको एक युद्ध और बताना चाहूंगा, गागरोन का। मित्रों आप ध्यान रखोगे, गागरोन का युद्ध आप ध्यान रखोगे 1519 में होता है। वो 1517, 18 और 19 में युद्ध होता है। 1519 के अंदर होता है गागरोन का दुर्ग, सॉरी मित्रों, गागरोन का युद्ध होता है 1519 ईस्वी में। इसमें भी राणा सांगा की विजय हो जाती है। बयाना का युद्ध, तो बयाना 16 फरवरी 1527 ईस्वी में होता है। राणा सांगा और मुगल सूबेदार कौन होता है? मेहंदी ख्वाजा, इनके मध्य होता है और इस समय राणा सांगा की विजय हो जाती है। कब होता है? 16 फरवरी 1527 ईस्वी में होता है। इसके बाद हम खानवा के युद्ध के बारे में जानते हैं। ये 17 मार्च 1527 को होता है। लेकिन एक पॉइंट और ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यह है कि 16 मार्च को कहा है इस युद्ध को, किसने ये कहा है कि ये युद्ध 16 मार्च को हुआ है? ये हमको जानकारी मिलती है कवि राजा श्यामलदास की पुस्तक है, कौन सी? वीर विनोद। वीर विनोद के अंदर ये जानकारी मिलती है। अगर आपसे स्पेसिफाई करके पूछा जाए कि वीर विनोद या श्यामलदास के अनुसार ये युद्ध कब हुआ, तो हम 16 मार्च को टिक करेंगे, अन्यथा 17 मार्च 1527 को ही मानेंगे। राणा सांगा और बाबर के मध्य होता है और बाबर इस युद्ध में जीत जाता है। कुछ पॉइंट है वो आप जरूर एक बार इस युद्ध को पूरा पढ़ लें, काफ़ी पॉइंट्स इसके अंदर है। इस समय राणा सांगा होते हैं वो पाती परवन अपनाते हैं। कुछ मैं जानकारी आपको बता देता हूँ, इस युद्ध को आप ज़रूर पढ़ें, इसमें बहुत से पॉइंट जो आपको ध्यान रखने हैं। पाती परवन के कारण मतलब राजाओं को बुलाया जाता है, तो आप ध्यान रखना कि कौन-कौन से राजाओं को किस रियासत से आते हैं। बीकानेर से कल्याणमल, ऐसे आप ध्यान रखेंगे। आमेर से आते हैं पृथ्वीराज, तो ये चीज़ें आप जरूर ध्यान रखेंगे। बाबर जिहाद की घोषणा करता है, बाबर जिहाद यानी धर्म युद्ध की घोषणा करता है। शराब न पीने की कसम खाता है, शराब न पीने की कसम खाता है और मुस्लिमों से तमगा कर, मुस्लिमों से तमगा कर हटा लेता है, तमगा कर हटा देता है मुस्लिमों पर तम, और तुलनुगमा युद्ध, युद्ध पत्ती का भी इसमें उपयोग करता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे चित्तौड़ का युद्ध या दूसरा शाखा 1535 ईस्वी में होता है। तो ये किसके साथ होता है? बहादुर शाह। बहादुर शाह कहाँ का है? गुजरात का। ये बहादुर शाह गुजरात वाला चित्तौड़ पर आक्रमण करता है और इस समय यहाँ जो नेतृत्व कर रहे होते हैं कर्मावती के नेतृत्व में जोहर किया जाता है और किले पे जो केसरिया किया जाता है वो किया जाता है बाघ सिंह, देवलिया, देवलिया के बाघ सिंह होते हैं। देवलिया के बाघ सिंह के नेतृत्व में जोहर किया, सॉरी मित्रों, केसरिया किया जाता है और कर्मावती के नेतृत्व में जोहर किया जाता है। इसके बाद में हम चित्तौड़ के तीसरा, तीसरा जो शाखा हुआ है उसके बारे में पढ़ेंगे। चित्तौड़ का तीसरा शाखा पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी के अंदर चित्तौड़ का तीसरा शाखा होता है। इसमें अकबर यहाँ पर आक्रमण करता है तो जयमल राठौड़ और इनके साथ कौन होते हैं? कल्ला राठौड़। जयमल राठौड़ और कल्ला राठौड़ यहाँ पर होते हैं। पत्ता सिसोदिया और इनकी पत्नी फूल कंवर, इनकी पत्नी होती है फूल कंवर, जिनके नेतृत्व में जोहर किया जाता है। ये यहाँ पर केसरिया करते हैं और इनके नेतृत्व में जोहर किया जाता है। इसके बाद पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में युद्ध होता है गिरी सुमेल का, जेतारण का, सुमेलगिरी का, कैसा भी आपसे पूछा जाए, जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस में होता है। शेरशाह सूरी के वर्सेस मालदेव की सेना के मध्य होता है। मालदेव की सेना के सेनापति होते हैं जेता व कुंपा। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ, इससे पहले एक युद्ध जरूर आप ध्यान रखोगे, पंद्रह सौ इकतालीस ईस्वी में एक युद्ध होता है जिसका नाम है पाहिबा या साहिबा का युद्ध, जिसको पाहिबा का भी युद्ध बोल दिया जाता है या साहिबा का युद्ध बोल दिया जाता है। इसमें मालदेव होते हैं और कौन होता है? मालदेव के खिलाफ कौन लड़ता होता है? मालदेव होते हैं और जैतसी बीकानेर का वर्सेस क्या है? जैतसी बीकानेर वाले होते हैं, बीकानेर वाले। तो इस युद्ध में क्या होता है कि जैतसी युद्ध में लड़ता हुआ मारा जाता है, जैतसी मारा गया तो इनका बेटा होता है कल्याणमल, कल्याणमल होता है, वो कालांतर में शेरशाह सूरी के पास चला जाता है। इधर मेड़ता पर भी मालदेव अधिकार कर लेता है, मेड़ता में होता है वीरमदेव, वो भी शेरशाह सूरी के पास चला जाता है। अब ये पॉइंट आप ध्यान, ध्यान रख लिया। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि शेरशाह सूरी के साथ कौन होता है? एक तो कल्याणमल आएगा, ध्यान रखोगे आप, कल्याणमल आएगा, और मेड़ता वाले वीरमदेव बताए ना, वो शेरशाह सूरी के साथ आते हैं। मालदेव यहाँ से चले जाते हैं जोधपुर छोड़कर, यहाँ से चले जाते हैं और कालांतर में शेरशाह सूरी या जोधपुर पर अधिकार कर लेता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे हल्दी घाटी युद्ध के बारे में। हल्दी घाटी का युद्ध कब होता है? अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को। अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को होता है। गोपीनाथ शर्मा के अनुसार इक्कीस जून पंद्रह सौ छिहत्तर को माना गया। गोपीनाथ शर्मा अगर स्पेसिफाई करके पूछा जाए ना, गोपीनाथ शर्मा के अनुसार कब हुआ है, तो इक्कीस जून टिक करेंगे, अन्यथा अठारह जून ही राइट आंसर रहेगा। महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के मध्य होता है। अब ध्यान रखने वाली बात है कि अकबर की तरफ से कौन आता है? अकबर की तरफ से मानसिंह कछवाहा और कौन आता है? आसफ खां।
आप ध्यान रखोगे मानसिंह कछुआ आ गया और आसफ खां हो गए। ये तो हो गए सेना नायक जो सेनापति कह सकते हो अकबर की तरफ से। प्रताप की तरफ से भी सेनापति हैं, जो चार सेनापति हैं हमको जरूर ध्यान रखने हैं। हाकिम खां सूर, मैं अन्य चारों के नाम लिख देता हूँ। दो नंबर, एक नंबर तो हाकिम खां सूर हो गया, दो नंबर पे आप ध्यान रखोगे पुंजा भील, पुंजा भील हो गए। तीन नंबर पे आप ध्यान रखोगे कृष्ण दास चुंडावत, कृष्ण दास चुंडावत, ये नाम भी आप ध्यान रखोगे। चार नंबर पे आप ध्यान रखोगे रामशाह तोमर, रामशाह तोमर, ये कहाँ के थे मित्रों? ग्वालियर के। ये कहाँ से थे? ग्वालियर से थे। चार नाम आप ध्यान रखोगे, हाकिम खां सूर, पुंजा भील, कृष्णदास चुंडावत, रामशाह तोमर, जो कि ग्वालियर के थे। इस युद्ध जेम्स टोड, जेम्स टोड इस युद्ध के बारे में क्या कहते हैं? जेम्स टोड ने कहा मेवाड़ की थर्मोपोली, मेवाड़ की थर्मोपोली किसने कहा है? जेम्स टोड ने कहा है। अब नेक्स्ट के बारे में जाते हैं, दिवेर का युद्ध अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी में होता है। प्रताप और मुगल सेनापति सुल्तान खां, सुल्तान खां के मध्य होता है, ध्यान रखेंगे आप, सुल्तान खां के मध्य होता है। और इस सुल्तान खां को प्रताप का बेटा अमर सिंह, प्रताप का बेटा होता है अमर सिंह, वो इसे मार देता है, सुल्तान खां को इस युद्ध में मार देता है। तो इसे मेवाड़ का मैराथन किसने कहा है? जेम्स टोड ने कहा है, जेम्स टोड ने कहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट युद्ध के बारे में जानते हैं। गिगोली का युद्ध अठारह सौ सात ईस्वी में गिगोली का युद्ध होता है मित्रों, अठारह सौ सात में होता है। जगत सिंह सेकंड और मानसिंह के मध्य कृष्णा कुमारी के विवाह को लेकर यह युद्ध हुआ। कुआड़ा का युद्ध नौ अगस्त अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को तात्या टोपे अंग्रेज सेनापति रॉबर्टसन के हाथों पराजित हो जाता है। कुआड़ा कोठारे नदी के किनारे भीलवाड़ा में है। बिथोड़ा का युद्ध आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को होता है। कुशाल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों व अंग्रेज अधिकारी हीथकोट के मध्य ये होता है। हीथकोट व अनार सिंह इस युद्ध में मारे जाते हैं मित्रों। चेलावास का युद्ध आप जरूर ध्यान रखोगे। चेलावास का युद्ध, चेलावास के युद्ध को काले या गोरों का युद्ध भी कहा जाता है। अठारह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को कुशाल सिंह चंपावत और क्रांतिकारी इनके साथ होते हैं। एजीजी पैट्रिक लॉरेंस व मैकमोसन, मैकमोसन के गर्दन काटकर आउवा के किले पर टांग दी जाती है, लटका दी जाती है। आज का लास्ट इसमें युद्ध है जाजाऊ का सत्रह सौ सात ईस्वी में होता है। मुअज्जम व आजम के मध्य होता है। सवाई जय सिंह ने आजम का पक्ष लिया लेकिन पराजित, आजम का पक्ष लिया लेकिन पराजित मुअज्जम की हुई। मित्रों आपको वीडियो कैसा लगा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। कुछ अन्य चेंजेस जो करने हैं वो भी आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हो मित्रों। Thank you, धन्यवाद।